हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टी स्पीक इंग्लिश विद मी अगर आम मेरे चैनल पर पहली बार आएं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बैल आइकन को भी प्रेस करें जिसे वीडियो के आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास फर्स सेंटेंस इस टेक आउट दा मनी फ्रॉम यार पॉकिट अपनी जेप से पैसे निकालो टेक आउट दा मनी फ्रॉम यार पॉकिट अपनी जेप से पैसे निकालो टेक आउट दा मनी फ्रॉम यार पॉकिट आउट माफ कीजिए मेरे पापा घर पर नहीं है जैसे कोई पूस्ता है कि पापा घर पे हैं नहीं तुम दिएगा I'm sorry my father is out someone has stolen my money किसी ने मेरे पैसे चुरा लिये है stolen नहीं चुराना someone has stolen my money किसी ने मेरे पैसे चुरा लिये है I am honest with you मैं तुम्हारे साथ इमानदार हूं honest इमानदार I am honest with you don't you have money किया तुम्हारे पास पैसे नहीं है don't you have money किया तुम्हारे पास पैसे नहीं है don't you have money I am more beautiful than you मैं तुमसे ज़्यादा खुबसूरत हूं या मैं तुमसे ज़्यादा सुन्दर हूं I am more beautiful than you don't doubt on me मुझ पर शक मत करो don't doubt on me मुझ पे शक मत करो doubt यानि शक don't lose your temper गुसा मत करो don't lose your temper गुसा मत करो have I seen her three times मैंने उसे तीन बार देखा I have seen her three times I have seen her three times I will call on him tomorrow मैं कल उसे मिलने जाओंगा I will call on him tomorrow मैं उसे कल मिलने जाओंगा I was born in Oscar in 1977 मेरा जनम 1977 में Oscar में हुआ था I was born in Oscar in 1997 I saw him crossing the road मैंने उसे सड़क पार करते वे देखा I saw him crossing the road मैंने उसे सड़क पार करते वे देखा I prefer walking to cycle मुझे cycle चलाना चलने से ज़्यादा पसंदे I prefer walking to cycle मुझे cycle चलाना चलने से ज़्यादा पसंदे I prefer walking to cycling I met your father yesterday मैं कल तुम्हारे पिता जी से मिला मैं second form है मीट की क्योंकि कल मिला yesterday मैं कल तुम्हारे पिता जी से मिला I met your father yesterday I have to answer his letter मुझे उसकी चित्थी का जवाब देना है I have to answer his letter मुझे उसकी चित्थी का जवाब देना है I have to answer his letter I have just cleaned my room मुझे अपना कमरा अभी अभी साफ किया मैंने अपना कमरा अभी अभी साथ किया I have just cleaned my room. I had never seen him before. मैंने उसे पहले कभी नहीं रेखा था. I had never seen him before. मैंने उसे पहले कभी नहीं रेखा था. I give him what money I had. मेरे पास जो भी पैसा था मैंने उसे दे दिया. I gave him what money I had. I explained the role of him. मैंने उसे नियम समझाया. I explained the role to him. मैंने उसे नियम समझाया. I don't know what they know. मुझे नहीं पता कि उन्हें क्या पता है. I don't know what Tom knows. मुझे नहीं पता कि Tom को क्या पता है. I don't know what Tom knows. मुझे नहीं पता कि Tom को क्या पता है. I don't know if he knows it. मुझे नहीं पता कि उसको पता है कि नहीं. I don't know if he knows it. मुझे नहीं पता कि उसको पता है कि नहीं. I didn't go out last Sunday. मैं पिछले लवार बाहन नहीं निकला था. I didn't go out last Sunday. I didn't go out last Sunday. He doesn't know how to swim. उसको तैनल नहीं आता. I believe you like your job. मुझे लगता है कि तुम्हें तुम्हारा काम अच्छा लगता है. He explained the role to me. उसने मुझे नियम समझाया. यानि explain के नियम समझाया. He explained the role to me. उसने मुझे नियम समझाया. He explained the role to me. His birthday is August 21st. उसका जनम दिन 21 अगस्त को है. How long will you stay here? आप यहां कितने दिन रहेंगे? How long will you stay here? आप यहां कितने दिन रहेंगे? He went there instead of me. Instead यानि मेरे बज़ा है. मुझे जाना तो वो चला गया तुब और went go की second form है. He went there instead of me. He treats me like his flap. वे मुझे गुलाम की तना बरताब करता है. वह मेरे साथ मतलब गुलाम की तना बरताब करता है. He treats me like his slap. Slame is गुलाम. He repeated his name slowly. उसने अपना नाम दुबारा धीरे से बोला. He repeated his name slowly. Repeated यानि दुबारा से. He is digging his own grab. वे अपनी कबर खोद रहा है. He is digging his own grab. Digging means खोदना और on grab मने कबर. He read his book yesterday. उसने ये कितब कल पड़ी थी. He read this book yesterday. उसने ये कितब कल पड़ी थी. He read this book yesterday. He preferred French to German. उसने फ्रांसी सी जर्मन से ज़्यादा अच्छे लगती है. उसे फ्रांसी सी जर्मन से ज़्यादा अच्छे लगती है. He preferred French to German. वे हर रोज बेसबॉल खेलता है तुमने यह मौका गवा दिया या तुमने यह मौका खो दिया चांस यानि मौका जो हमें मौका में वो तुमने खो दिया यह लौश्ट इस चांस वट काइंड ओफ बुक्स डू यू लाइक आपको किस तरह की पुस्तके पसंद है वट काइंड ओफ बुक्स डू यू लाइक आपको किस तरह की किताबे पसंद है यह चीजे मेरे कुछ काम की नहीं है यह चीजे आपको किस तरह की किताबे पसंद है आपको किस तरह की किताबे पसंद है अगर मेरे यह वीडियो आपको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बोले थैंक्स पर वाचिंग